दोस्तों लोगों को ये सवाल सदियों से काफी परिशान करते हुआ आ रहा है कि दुनिया में पहले मुर्गी आया या फिर अंडा इस सवाल को डुणने के लिए लोगों ने काफी प्रयास किया पर लोगों को इसका कोई हल मिल नहीं पाया तो बहुत टाइम बाद अब जाके कुछ साइंटिस्ट लोगों ने इसका हल निकाल लिया है तो चलिए जानते हैं कि सबसे पहले दुनिया में अंडा आया या फिर मुर्गी तो दोस्तो इस सवाल का सही अंसर ये है कि इस दुनिया में सबसे पहले मुर्गी आई टेली एक्सप्रेस के मताबिक ब्रिटेन की शेफिल्ड और वार्विक उनिवसिटी के प्रफेसर्स ने इस मुर्गी और अंडे के सवाल पर काफी रिसर्च की इस दुनिया में मुर्गी सबसे पहले आई ना की अंडा दोस्तो इस सवाल का जवाब डूनने वाले टीम को लीड करने वाले साइन्टिस्ट डॉक्टर कॉलिन फ्रीमेन ने काहा है कि काफी लंबे समय से वो भी इसमें काफी डाउटफुल थे कि सबसे पहले इस दुनिया में कौन आया है अंडा या फिर मुर्गी पर आप उनके पास कुछ ऐसे सबूत है जो कि बताते हैं कि इस दुनिया में सबसे पहले मुर्गी आई है अंडे के खोल में एक ovoclodine नाम का protein पाया जाता है इस protein के बिना अंडा बन नहीं सकता अंडे के निर्मान के लिए इस protein का होना बहुत ज़रूरी है और ये protein केवल मुर्गी के अंदर मुर्गी के गरवाशे में ही बनता है इसलिए ये कह सकते हैं कि दुनिया में सबसे पहले मुर्गी आई मुर्गी के गरबाशे में ओगोकलाइडीन प्रोटीन बना पर उसके बाद ये एक के खोल में पहुँचा एंटिसो की इस रिसर्ट से पता चलता है कि दुनिया में सबसे पहले मुर्गी आई ना की अंडा अलाकि फिर इस दुनिया में मुर्गी कहां से आई इस सवाल का जवाब अभी भी लोगों के पास नहीं है तो दोस्तो आज के लिए बस इतने आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा थैंक यू